अगर आपका भी ज़मीन संबंधित कोई भी समस्या आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, वीडियो के माध्यम से जवाब देने का प्रयास करेंगे। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। अगर आप यहाँ पे जो है यहाँ ये जो अगर फेसबुक यूज़ करते हैं तो computer key99 सर्च कर लें, हमारे पेज को लाइक कर लें और चाहे तो वहाँ से भी आप मैसेज हमको भेज सकते, सवाल पूछ सकते हैं। ये पूछ रहे हैं राजीव कुमार जी पूछ रहे हैं, मैंने ज़मीन तीस साल पहले लिया था, अभी तक मैंने उसका मोटेशन नहीं कराया, नहीं अब मोटेशन करवा रहा हूँ तो किसी दूसरे पार्टी में जो है फर्जी रसीद कटाकर ज़मीन पर जो है वो कब्जा कर रहा है। ठीक है, एक देखिए सबसे पहले जो ये चीज़ अगर ज़मीन पे जो आपने मोटेशन नहीं कराया तो ये थोड़ी सी दिक्कत वाली बात है। तीस साल पहले की बात है तो हो सक ये तो सारा पुराना से आपका केवाला होगा। आप फिलहाल जो है ना एक बार उसको ऑनलाइन कर दीजिए। ठीक है, ऑनलाइन करने के बाद ऑनलाइन जब करेंगे ना उसको तो आपको खाता खेसरा आप नया वाला डाल दीजिएगा, तो डीड नंबर वही डाल दीजिएगा, ऑनलाइन अप्लाई हो जाता है, कोई तरह का दिक्कत नहीं होगा। सारा प्रिंट लेने के बाद जब आपका नंबर आएगा ना तो ये सारा सीओ और जो है ना कर्मचारी को भी आप उसके लिए जो है आवेदन कर दें और जो आपका केवाला है वो भी कर दें। हो सकता है कि आपका वहाँ से काम बन जाए, लेकिन उसका रिजेक्ट होने का भी चांसेस है। लेकिन अगर आपका वहाँ से रिजेक्ट हो जाता है तब उसके बाद उसके लिए आपको डीसीएलआर के पास आवेदन करें। ठीक है, ये दूसरा स्टेप है। तब फिर आपका जो भी है पुराने के आधार पे वेरीफाई करने के बाद जो है वहाँ से आदेश देने के बाद आपका दाखिल खारिज अगर सब कुछ सही होगा तो बिल्कुल हो जाएगा, ऐसा नहीं है कि नहीं होगा। लेकिन ठीक है, बहुत लोगों ने ऐसा बहुत दिन तक जो है अपना ज़मीन का दाखिल खारिज नहीं कराया, मोटेशन नहीं कराया, तो लॉन्ग टाइम होने के बाद फिर एक्चुअल में आप जो है वो चीज़ को अच्छे से लोग समझ नहीं पाते हैं। मेन चीज़ होता है ज़मीन रजिस्ट्री में उसके बाद जो मेन प्रक्रिया होता है वो होता है दाखिल खारिज। और वो ज़मीन रजिस्ट्री से अगर बात करें दोनों में इम्पोर्टेंट की ना, तो ज़मीन रजिस्ट्री से ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है ज़मीन का दाखिल खारिज। ठीक है, तो ज़मीन का अगर दाखिल खारिज नहीं हुआ तो समझ लीजिए कि ज़मीन का मालिकाना हक हमको सरकार के सामने नहीं मिला, तो इसका मतलब आप ज़मीन का मालिक ही नहीं है। तो ये जो है एक तरह से जो है ना ये होना चाहिए। और इसी के लिए अब तो आगे अलग अलग नियम है, बहुत तरह का अब नियम है, लेकिन आपको पहले यही करना चाहिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल। ये पूछ पूछ रहे हैं कि ज़मीन है 1959 का है ना, पट्टा भी है और पहले रसीद भी जो वो चूटा जाता था। मैं 2019 में रजिस्ट्री कराया, जब उसको ऑनलाइन मोटेशन के अप्लाई किया तो सीओ ने ऑब्जेक्ट करके लिख दिया, अब वह जो है खारिज दाखिल कैसे कराएं। ठीक है, सीओ ने ऑब्जेक्ट करके जो है लिख दिया। ठीक है, देखिए ये जो है ना आपका ज़मीन है इतना का पट्टा भी और पहले रसीद भी जो है था 1900 में रजिस्ट्री कराया, जब उसको मोटेशन के लिए, ठीक है, देखिए मोटेशन के लिए आपने अप्लाई किया ना, तो अगर आपको ऐसा लग रहा है ना कि आपका ये सब कुछ सही है, डॉक्यूमेंट जो है सारा सही है, कहीं तरह का कोई भी इशू नहीं है, तो इसके लिए एक बार आप डीसीएलआर कोर्ट में भी आवेदन करें। देखिए ये भूमि सुधार विभाग होता है और यहाँ पे डॉक्यूमेंट को अच्छे तरीके से वेरीफाई करने के बाद सीओ के को आदेश दिया जाता है, वहाँ से सीओ को आदेश अगर होगा, ठीक है, तब वो कर देंगे। तो यहाँ अगर आपका रिजेक्ट कर दिया गया है तो दोबारा जो है ना आपको सबसे पहले यही करना चाहिए, यहाँ पे आवेदन करने के बाद जो है एक बार कर लें, उसके बाद जो है आप पर जो भी प्रक्रिया होगा उसके बाद आगे बताएंगे अगर आपको कोई तरह का दिक्कत हुआ तो। ये पूछ रहे नाना के नाम पे खतियान है 20 डिसमिल, मोटेशन नहीं हो रहा है, पटना नगर निगम का रसीद कट रहा है 1932 से, क्या करूं, तीन बार जो है यहाँ पे दलाल के चक्कर में फंसा हूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा, प्रॉब्लम कहाँ पे हो रहा है, प्लीज़ हेल्प मी। नहीं नहीं प्रॉब्लम देखिए बिल्कुल ये बात है यहाँ पे। अब जो है ना आप यहाँ पे जो है ये दलाल आप डायरेक्ट एक बार जो है इसके लिए आवेदन डीसी है ना सीओ के पास अगर आप किए होंगे, नहीं किए होंगे तो फिर आपको खुद से करना है, और नहीं तो फिर डीसीएलआर के पास इसके लिए आवेदन करें कि मेरा ये नहीं हो रहा है, ठीक है। ज़्यादा वर्क होने के चलते थोड़ा सा ये जो है सरकार के काम में ढिलाई तो होता है, इस बात को तो मानना ही पड़ेगा, लेकिन आपका खतियान है और नगर निगम का रसीद भी कट रहा है तो कोई तरह का आपको दिक्कत नहीं होगा, बिल्कुल आपका जो है मोटेशन होगा, है ना, कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं आना चाहिए। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि ये पूछ रहे हैं कि दादाजी के नाम से सर्वे हुआ था पहले, और दादाजी का जो है यहाँ पे सौतेला भाई दो था, उसने एफआईआर इसका ज़मीन जो है वो सर्वे करा लिया अपने नाम से, उसका क्या होगा, हल होगा। देखिए सबसे पहले यहाँ पे जो अगर कानूनन अगर बात करें तो कानून के तरीके में जो होता है, ठीक है, कानून के तरीके में फिर अगर हिंदू एक्ट में की बात करें तो सबसे पहले अगर ऐसा है तो वंश है तो समान अधिकार हो जाएगा, है ना, कानून में, अगर उसका मतलब संतान है तो। हाँ, उसके बाद जो है सर्वे अगर अपने नाम से करा लिया है ना, तो उस केस में जो है ना आपको जो भी होगा उसमें टाइटल सूट करना पड़ेगा, है ना। अब जो दादाजी का जो भी होगा उससे पहले का जो पूर्वज होगा ना, है ना, जिसके नाम से 1905 का खतियान होगा, है ना, उसके बाद से ये खतियान और उसके आधार पे जो वंशज हैं उसका सारा का नाम होना चाहिए। अगर नहीं है तो ये सुधार टाइटल सूट से हो जाता है, ठीक है, तो वो करने के बाद ये सुधार हो जाएगा।
ये पूछ रहे हैं सर 1955 या 1956 में मेरे दादा को पर्चा दिया गया था, जमींदार ने दिया था, वो पर्चा नहीं आ, नहीं है, अंचल में भी नहीं है, वो पर्चा कहाँ मिलेगा? वो जमीन दूसरे आदमी का जो है फर्जी जो है कास्ट से मोटेशन करा लिया है और कहता है कि मेरा है। ठीक है, देखिए अगर पर्चा दिया गया तो, तो पर्चा के आधार पे जो है मतलब वो उसका मोटेशन होता है। ठीक है, तो सबसे पहले जो टाइम पीरियड था पुराना वाला, उसका आप देखिए कि उस समय मोटेशन हुआ था कि नहीं हुआ था, और जो पुराना उस समय का जो रजिस्टर होगा अगर उसका रिकॉर्ड में होगा तो थोड़ा आप चाहेंगे कर्मचारी से, है ना, तो कर्मचारी अगर आप थोड़ा सा मिलेंगे तो हो सकता है वो आपको दिखा देंगे, और इन्फॉर्मेशन देखने के बाद जो भी आपको पता चल जाएगा कि आपका उस समय जो है मोटेशन रसीद जो भी था उस तरह से आप उसका इन्फॉर्मेशन अगर निकाल लेंगे तो फिर एक प्रूफ हो जाएगा, ताकि आप अंचल अधिकारी को ये बात जो है बता सकते हैं। ये पूछ रहे हैं सर मेरा जो है परदादा के पास जो है खतियानी ज़मीन है, कैसे पता चलेगा? देखिए ये चीज़ जो परदादा है ना, यहाँ पे एक I R C I R C dot B I S dot N I C dot in करके जो है इस पे सारा ऑनलाइन खतियान है जो कि नया वाला है, 1960 का जो कि सर्वे के बाद जो भी हुआ है वो सब सारा है। अब इसमें जो भी खतियान है इसमें आपका जो भी एरिया में लगता है कि दादा का ज़मीन होगा उसको आप नाम से सर्च कर सकते हैं। नाम से सर्च करने के बाद आपको पता चल जाएगा कि इस नाम का व्यक्ति का प्रॉपर्टी इधर है कि नहीं है। अगर है तो ठीक है, आपको वो चीज़ का जानकारी मिल जाएगा यहाँ पे। ठीक है, आप उसका इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं वहाँ से। ये पूछ रहे हैं सर मेरा जो है तिरसठ चौंसठ का जो है बंदोबस्त का ज़मीन है और इसका रसीद भी कटाए है, लेकिन दूसरा जो है वो व्यक्ति खतियान लेकर कब्जा करना चाहता है तो क्या करे, है ना। बंदोबस्त देखिए इतना का बंदोबस्त है और कंटिन्यू अगर अभी तक का अभी जो है ना आपका रसीद कट रहा होगा तो फिर जो है कोई तरह का दिक्कत आपको नहीं होना चाहिए। सीओ का आवेदन करें। जमीन अगर आपके दखल में है तो आपका प्लस पॉइंट हमेशा रहेगा, है ना। जमीन का जो है दखल कब्ज जो होता है बहुत चीज़ मायने रखता है, है ना। अगर लॉन्ग टाइम से आपका वो बंदोबस्त नहीं, दखल कब्ज भी है तो दखल कब्ज आपको किसी भी हालत में नहीं छोड़ना है फिलहाल, ठीक है। हाँ, उसके बाद जो है ये चीज़ जो भी बंदोबस्त है उसका कोई इन्फॉर्मेशन अगर प्रूफ आप निकाल के ज़रूर रखें कि कोई व्यक्ति अगर उसका कुछ ऐसा होगा खतियान वगैरह जो भी, तो कानून में भी जाता है तो आपके पास भी प्रूफ रहना ज़रूरी है। ये पूछ रहे हैं कि सर मेरा जो है खतियानी ज़मीन है, एक दबंग आदमी फर्जी कागज़ बनाकर उस पर कब्जा करना उतारू है, जबकि उस कागज़ का कोई भी नकल रजिस्ट्री कचहरी में नहीं है। साफ तौर पर रजिस्टर टू में लिखा है जमाबंदी संख्या 33 को जो है गलत ढंग से कायम किया गया।
और वो जो पेपर दिखाता है वो 1918 का है और जमाबंदी 33 को छेड़छाड़ करके अभी जमाबंदी संख्या 25 करवा दिया है, तो क्या वो ज़मीन मेरा होगा, कृपया बताएं। बिल्कुल आप ही का रहेगा। सबसे पहले तो ज़मीन का जो दखल है ना वो आपको नहीं छोड़ना है, पहला पॉइंट एकदम माइंड में किसी की भी कीमत पे, ठीक है। दूसरा जो है, जो ज़मीन है उसके बाद अगर जो वहाँ पे जो भी वो कागज़ बना लिया, ये कर लिया, वर्तमान में आपका अगर रसीद कटता है ना तो वो आपका बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है कि है ना कि वर्तमान में वो ज़मीन का रसीद आपके नाम से कटना चाहिए, ठीक है। नहीं अगर आपको कोई दिक्कत लगे तो आप सीओ और जो है एसडीओ दोनों को इस बात के लिए आवेदन कर सकते हैं और सारा बात जो है स्पष्ट कर सकते हैं। यहाँ से जो है आपको ये बेनिफिट मिल सकता है। ये पूछ रहे हैं बिहार के सारण जिला में साबित सर्वे का हाल सर्वे कब हुआ था, आ, क्या दोनों दोनों में अंतर है? साबित सर्वे खतियान में दो व्यक्ति के नाम से दो प्लॉट है एवं हाल में सर्वे खतियान में एक प्लॉट दोनों व्यक्ति के नाम और दूसरा प्लॉट एक ही व्यक्ति के नाम है, जबकि साबित सर्वे खतियान के अनुसार जमीन पर कब्जा रहा और बिक्री भी हो गया, फिर आ, फिर बिक्री हो गया, जमाबंदी भी है, ऑनलाइन भी है, दखल कब्ज भी है। अब उस व्यक्ति का हाल में सर्वे जिसका नाम चढ़ गया वो पोते ने क्लेम कर रहा है कि जमीन किसका होगा, ठीक है। नहीं नहीं, जमीन जब उसका जो भी है नाम चढ़ने से क्या होता है, नाम उसी का होगा जो कि उस समय रजिस्ट्री करा लिया जमीन का, एक तरह से सही तरीके से ना, सही तरीके से सही तरीके से अगर जो व्यक्ति का पूर्वज का जमीन था वही रजिस्ट्री किया, वही बेचा और वही जो है उसका अगर वो मालिक है तो उसका जो बिल्कुल आ, मतलब ऐसा नहीं, जैसे क्या होता है कि पुराना खतियान किसी के नाम से है, ठीक है, नया किसी और के नाम से बच गया और वो बेच दिया, हो भी बिल्कुल उसका जो है जमाबंदी भी हो जाएगा, रसीद भी कटेगा, सब कुछ होगा, लेकिन फिर उसका सुधार होगा तो जो पुराना मालिक है वो आ जाएगा, तब यही मालिक होगा जो अब नया मालिक बना है ना, जो रजिस्ट्री जमीन खरीदा वो मालिक नहीं रहेगा। इसलिए खरीदने से पहले भी बहुत चीज़ का वेरीफाई करना जरूरी होता है, जानकारी जरूरी है कि ज़मीन आप खरीद रहे हैं, सबसे पहले प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो आपको बहुत चीज़ों का जो है जानकारी होना बेहद ज़रूरी है। तो क्या क्या जो है यहाँ पे रहना चाहिए, क्या क्या करना चाहिए। अगर आपके मन में भी ऐसा कुछ सवाल है तो आप कमेंट करके पूछिए, वीडियो के माध्यम से जवाब देने का प्रयास करेंगे। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।